इस वीक में आपको Crypto Market में आर पार का गेम देखने को मिल सकता है। या तो Bitcoin पंद्रह हज़ार डॉलर, सत्रह हज़ार डॉलर इस रेंज में देखने को मिल सकता है, या फिर इक्कीस हज़ार डॉलर या पच्चीस हज़ार डॉलर की रेंज में देखने को मिल सकता है। अप या डाउन ये जो मोमेंट है वो डिसाइड हो जाएगा इस वीक में। ऐसा क्या होने वाला है, मेन मुद्दे पे बात करते हैं। उससे पहले एक छोटा सा पॉइंट यहाँ पे डिस्कस करते हैं। बहुत सारे भाई ये जो बोरिंग मार्केट है उसकी वजह से परेशान हो गए हैं, लेकिन आपको यहाँ पे परेशान नहीं होना है। वो क्यों? जैसे कोई मान लो अच्छी मूवी है, उसमें कोई यहाँ पे सीन बोरिंग आ जाता है, इसका मतलब ये थोड़ी है कि अपन उस मूवी को उस एक छोटे से सीन की वजह से स्किप कर दे या छोड़ दे। नहीं होता ना, झेलते हैं ना उस सीन को, बोरिंग पार्ट को। वैसे ही यहाँ मार्केट में भी शॉर्ट पीरियड के लिए कभी कभी मार्केट बोरिंग हो जाता है ना, तो ये नहीं होता कि मार्केट छोड़ के ही चले जाएँ। थोड़ा सा पेशेंस दिखाइए। और परसों मैंने आपको टेलीग्राम पे एक पोस्टर भी दिया था, उस पोस्टर में एक सीढ़ी थी और एक आदमी खड़ा था। उससे देखो इंपॉर्टेंट मैसेज मिलता है अपन को। क्या है कि अपन को जो ये लास्ट स्टेज है वहाँ पे उस सीढ़ी को छोड़ना नहीं है। मार्केट बहुत हिलाएगा कि गिर जाए कैसे भी, जो रिटेल ट्रेडर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, वो गिर जाए, लेकिन आपको पकड़े रहना है। जैसे मार्केट का ये सारा चीज़ हो जाएगा, वो खुद थक जाएगा, अपन को easily one by one step चढ़ने को मिलेगा और अच्छा प्रॉफिट भी होगा। तो इस चीज़ का ध्यान में दीजिए, यहाँ पे परेशान मत होइए। कभी कभी इंसान है ना लास्ट स्टेज पे जाके गिव अप कर देता है, आपको वो नहीं करना है। अब मेन मुद्दे बात करते हैं, ऐसा क्या होने वाला है इस वीक में जिससे अप या डाउन का मूवमेंट हो सकता है, और यहाँ पे डिसीजन पॉइंट ही मान लो जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो क्या होने वाला है, आपको मैंने एक डेढ़ महीने पहले डी एक्स वाई के बारे में बताया था, डॉलर इंडेक्स के बारे में। डॉलर की एक्चुअली में यहाँ पे स्ट्रेंथ बढ़ती ही जा रही है, बढ़ती जा रही है। वो क्यों? क्योंकि वर्ल्ड की इकोनॉमी है ना, उसकी स्थिति खराब हो रही है, जिसके कारण डॉलर स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है। और जो डिसेंडिंग चैनल था उसके ऊपर भयंकर तरीके से ब्रेकआउट हो गया है और डॉलर अभी भी स्ट्रेंथ दिखा रहा है। हालांकि थोड़ा बहुत रिजेक्ट होकर नीचे आया है, लेकिन ये बात नहीं है। इंपॉर्टेंट बात ये है कि मंथली कैंडल को क्लोज होने में दो दिन का टाइम है, दो दिन से कम का ही टाइम है। अगर वो उसके ऊपर क्लोज हो गई और फेक आउट भी नहीं होता है और ऐसे ही डॉलर स्ट्रेंथ दिखाता है, तो ये 120 पॉइंट के अराउंड टच करके आएगा, जहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। लास्ट टाइम 2002 के अराउंड वो वहाँ से रिजेक्ट होकर नीचे आया था। तो अगर इतना ऊपर चला गया डॉलर इंडेक्स तो Bitcoin आपको पंद्रह हज़ार डॉलर या सत्रह हज़ार डॉलर इस रेंज में देखने को मिल सकता है, अगर ऐसा हुआ तो। और अगर यहाँ पे डॉलर इंडेक्स इसी पॉइंट से 114 पॉइंट या 113 पॉइंट के अराउंड चल रहा है, वहाँ से रिजेक्ट होकर नीचे आ जाता है और ऐसा कुछ चमत्कार हो जाता है कि ये दो दिन का जो टाइम है वो वापस से उस डिसेंडिंग चैनल में आ जाए 109 पॉइंट के अराउंड, तो Bitcoin आपको बाईस हज़ार डॉलर, पच्चीस हज़ार डॉलर इस तरीके से देखने को मिल सकता है। इवन इससे और भी हायर जा सकता है, क्योंकि फिर जैसे ही डॉलर में वीकनेस आएगी तो जो भी अदर फाइनेंशियल मार्केट है उनमें पॉजिटिवनेस देखने को मिलेगी, उनमें मनी फ्लो बढ़ जाएगा।
तो अच्छे खासी उनमें बुलरन भी आ सकता है और आराम से रिकवरी भी दिखा सकते हैं बहुत भयंकर। तो यही बात है कि अभी देखिए कि डॉलर जिस तरीके से वर्ल्ड की इकोनॉमी ख़राब चल रही है, ये स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है। जब तक इसमें यहाँ पे करेक्शन नहीं आता है, ये डाउन साइड की तरफ नहीं आएगा, हो सकता है यहाँ पे होल्ड करके मंथली कैंडल होल्ड करे और फिर फेक आउट हो जाए। होता नहीं कई बार कि वहाँ पे होल्ड करा देते हैं चैनल के ऊपर, लेकिन फिर सेकंड कैंडल फट से नीचे आ जाती है, वैसा भी हो गया तो वो भी अच्छा साइन होगा। और अगर वो ऊपर चला गया तो बस Bitcoin में ये लास्ट टाइम का ये करेक्शन रहेगा, जितना भी हो पंद्रह हज़ार सत्रह हज़ार जो भी डॉलर जाए, परेशान नहीं होना है, ये लास्ट टाइम का करेक्शन होगा। फिर उसके बाद रिजेक्शन आना स्टार्ट होगा तो मार्केट में रिकवरी स्टार्ट हो जाएगी। और अक्टूबर मंथ हमेशा बुलिश ही रहा है। आपको मैंने एक डाटा भी शेयर किया था, उसमें देखिए कोई दो मंथ थे जिनमें थोड़ा बहुत Bitcoin स्लिप हुआ था, लेकिन बाकी मंथ में बुलिश ही रहा है। यानी कि ओवरऑल बात करें तो अक्टूबर मंथ बुलिश मंथ है। बाकी जो यहाँ पे नवंबर दिसंबर आएंगे वो भी अच्छे यहाँ पे स्ट्रेंथ ले सकते हैं, क्योंकि Bitcoin में अभी कितने मंथ हो गए, ग्यारह मंथ हो गए, तब से कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है, ये गिरता ही जा रहा है, मोमेंटम लूज कर रहा है। लेकिन मार्केट कभी इस तरीके से नहीं चलते कि वन साइडेड ही चलेंगे, तो परेशान मत होइए। अभी लास्ट मोमेंट में थोड़ा सा और यहाँ पे अपना पेशेंस दिखा दीजिए, हिम्मत दिखा दीजिए, बहुत अच्छा खासा आपको प्रॉफिट होगा। यहाँ पे मैं कोई ऊपर ऊपर लेवल से बात नहीं कर रहा हूँ, रियलिटी में बात कर रहा हूँ, क्योंकि बेयर मार्केट्स में ऐसा ही होता है, लेकिन जैसे बुल मार्केट आता है, रिकवरी होती है, सब कुछ ओके हो जाता है। तो मैंने जो भी आपको बताया हूँ, आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर इस वीडियो में आपको जरा सा भी नॉलेज मिला हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे भी आपको इसी तरीके से अच्छे अच्छे वीडियो मिलते रहेंगे।